जय हिंद aspirants, this is Ahir and welcome you back to SSBCrackExams. 27 October Friday के दिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा Resolution United Nations में लाया गया था। अ, 120 कंट्रीज उसे वोटिंग करने के लिए गई हुई थी। अब ये एक क्रूशियल सा Resolution ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए था गाजा में। अभी रिसेंटली आप सभी को भी पता है israel और गाजा के बीच जो टेंशन हैं उसी तरीके से कंटिन्यू हो रहे हैं। तो क्या वजह थी कि india जैसा एक कंट्री इस वोटिंग के खिलाफ था, यानी कि हमने अब्सटेन किया। चंद इंपॉर्टेंट से ऑब्जेक्शंस हमने उठाए हुए थे टर्मिनोलॉजीज को लेकर। दरअसल ये इंपॉर्टेंट से ऑब्जेक्शंस कनाडा वालों ने लाए हुए थे, जहां पर india ने भी उनका सपोर्ट दिया। तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वो टर्म्स है जो ड्रॉप आउट किए गए थे, because of which ये एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए india ने उस Resolution को वोट करने से अब्सटेन किया। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि india ने फ्राइडे जो 27 अक्टूबर को है एक इंपॉर्टेंट सा यूनाइटेड नेशंस में Resolution लाया गया था वोटिंग के लिए, ताकि इमीडिएट ह्यूमैनिटेरियन ट्रूस जो है वो israel hamas conflict में हमें देखने को मिले और Gaza Strip में ह्यूमैनिटेरियन जो कुछ भी हेल्प प्रोवाइड की जा सकती है यूनाइटेड नेशंस द्वारा वो प्रोवाइड की जानी चाहिए। तो Resolution दरअसल ड्राफ्ट, ड्राफ्ट करने वाली कंट्री Jordan है और उन्होंने यहाँ पर जो Resolution लाया हुआ था वो ये था कि unhindered humanitarian access Gaza Strip में प्रोवाइड किया जाए, लेकिन उस Resolution में कहीं पर भी hamas का मेंशन हमें देखने को नहीं मिला। अब हम सभी को भी पता है कि रिसेंट जो झड़प हुई है वो hamas के, अ, you know एक एक्टिविटी की वजह से, जहां पर एक लोकल कॉन्सर्ट चल रहा था, म्यूजिक कॉन्सर्ट, वहां पर, अ, अ, you know बमबारी वगैरह की गई और हॉस्टेजेस को लिया गया। सो because of that, a, israel और, अ, गाजा के बीच या फिर israel और hamas के बीच ये डेडली क्लैश हमें देखने को मिला। अब उसी Resolution को लेकर कनाडा ने प्रपोज किया अमेंडमेंट, अ, पैराग्राफ में, जहां पर एक, अ, you know एक इंपॉर्टेंट सा सेंटेंस लेना था जो नहीं लिया गया कि टेररिस्ट अटैक बाय hamas. तो उन्होंने ये कहा कि ये सेंटेंस जो है आप उसमें इंसर्ट कीजिएगा क्योंकि मेन कॉन्फ्लिक्ट जो है वो इसी की वजह से स्टार्ट हुआ है। So because of that again यहाँ पर कई सारे कंट्रीज चंद इसके खिलाफ थे, चंद इसके सपोर्ट में थे। तो india ने वोट किया कनाडा के उस प्रपोज्ड अमेंडमेंट को, लेकिन जो कि 87 अदर कंट्रीज, अ, साथ भी थे इसके, लेकिन, अ, मेजॉरिटी जो कि टू थर्ड्स मेजॉरिटी यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिली, तो उसे अडॉप्ट नहीं किया गया। अब Jordan ने जो Resolution ड्राफ्ट किया वहां पर क्लियरली टाइटल दिया गया था protection of civilians and upholding legal and humanitarian obligation. अब ये 120 नेशंस ने इसे, अ, वोटिंग के लिए, अ, फेवर में दिया हुआ है, 14 इसके अगेंस्ट थे और 45 ने अब्सटेन किया। अब्सटेन यानी कि वो वोट नहीं करना चाहते थे, तो india उसमें से एक था। अ, India, Australia, Canada, Germany, Japan, Ukraine और यूके ने अपने आप को वोट करने से अब्सटेन किया। दो कीवर्ड्स यहाँ पर पाए नहीं जा चुके हुए थे। ये दरअसल, अ, यूएस, यूएन, यूएन के representative for United States Linda Thomas Greenfield ji ने कहा कि यूएस इसके रेजोल्यूशन के खिलाफ इस वजह से है क्योंकि यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट से टर्म्स hamas और होस्टेज पूरे रेजोल्यूशन में कहीं पर भी हमें देखने को नहीं मिल रहा है। और रेजोल्यूशन में israel को ऑक्यूपाइंग पावर की तरह यहाँ पर बताया गया है। रेजोल्यूशन जो है वो चाहता है order by order of Israel कि इमीडिएटली जो ऑक्यूपाइंग पावर है वो पैलेस्टीनियन सिविलियन से रेसिंड कर दे और साथ ही साथ यूएन स्टाफ और ह्यूमैनिटेरियन वर्कर्स यहाँ पर जितने भी कंफ्लिक्टेड एरियाज हैं वहाँ से सिविलियंस को इवैक्यूएट करके एक सेपरेट या फिर एक सेफ जगह उन्हें मूव किया जा सके। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैच स्टार्ट होते हैं, फ्रेंड्स के साथ भी इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।